हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा वीडियो गृह आरंभ मुहूर्त के बारे में है, अर्थात नींव पूजन मुहूर्त के बारे में है। यदि आपने कोई नया प्लॉट खरीदा है और उस पर मकान बनाना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं शुभ नींव पूजन। इसमें पंडित की आवश्यकता होती है, लगभग एक घंटे की पूजा तो होती ही है। भूमि पूजन होने के बाद पांच पत्थरों का पूजन होता है इसी समय में, और जो भी शुभ मुहूर्त मैं बताऊं उस समय में इन पांच पत्थरों को नींव में रखा जाता है और नींव की चुनाई प्रारंभ की जाती है। इसके साथ ही एक कलश भी गाड़ा जाता है नींव में, तांबे का कलश 100 ग्राम का, जिसमें पवित्र नदियों का जल हो, कम से कम गंगा जल तो होना ही चाहिए, नदी की मिट्टी हो, और इसमें सर्प, चांदी का सर्प, चांदी का कछुआ, पंचरत्न भी अवश्य होने चाहिए। अपनी श्रद्धा अनुसार आप इसमें रखें और इस कलश को शुभ मुहूर्त में गाड़ें। उसके बाद नींव की चुनाई आरंभ करें, मकान बनाना प्रारंभ करें। तो 31 दिनों का जो मई का महीना है उसमें केवल एक ही मुहूर्त है। कौन सा? सोमवार दिनांक 4 मई 2020, वैशाख शुक्ल एकादशी। इस दिन तिथि क्षय है, इसलिए सबसे पहले तो चावल का दान करके आएँ कहीं पर मंदिर में, 1.25 किलो चावल। उसके बाद पूजन प्रारंभ करें। इस दिन दो मुहूर्त हैं, एक मुहूर्त है सुबह 6:40 से 8:30 तक और दूसरा मुहूर्त है दिन में 12:08 से 1 बजे तक, बारह बजकर आठ मिनट से 1 बजे तक। सुबह चाहें तो आप खुदाई प्रारंभ कर सकते हैं नींव की, या नींव की खुदाई एक दो दिन पहले ही अच्छे दिन देखकर कर सकते हैं। चाहें तो आप मुझसे भी पूछ सकते हैं, लेकिन नींव खुदाई इस दिन भी कर सकते हैं। एक कोना आप तैयार कर सकते हैं। ईशान कोण में आप चाहें तो उस कलश को गाड़ सकते हैं, क्योंकि ईशान कोण सबसे पवित्र कोना होता है। ईशान कोण कौन सा है, यहाँ पर आप चित्र देखें, पूर्व और उत्तर के बीच वाला कोना, उसमें आप कलश को गाड़ सकते हैं। और खुदाई कहाँ से प्रारंभ करें? चूँकि मेष संक्रांति है इसलिए वायु कोण, यहाँ पर आपको वायु कोण दिखाई दे रहा होगा। उत्तर और पश्चिम के बीच वाले कोने से आप नींव की खुदाई, सबसे पहली खुदाई जो प्रारंभ करते हैं इसी कोने से, वायु कोण से प्रारंभ करें, क्योंकि यहाँ पर राहु की पीठ होती है। राहु मुख नैऋत्य दिशा में रहेगा, राहु पुच्छ ईशान कोण में रहेगा और राहु की पीठ वायु कोण में रहेगी, इसलिए पीठ पर खुदाई प्रारंभ करें, पीठ से खुदाई प्रारंभ करें।
तो चार मई के दिन मुहूर्त है 2020, एक ही मुहूर्त है पूरे महीने में, इसलिए इसे ना चूकें। लेकिन इस दिन मिथुन तुला कुंभ राशि वालों के लिए श्रेष्ठ मुहूर्त नहीं है। तो क्या मिथुन तुला कुंभ राशि वाले इस दिन मुहूर्त नहीं कर सकते? तो इसका एक समाधान भी है। यदि आपके परिवार में किसी की मिथुन तुला कुंभ राशि है तो उसे छोड़ दें, अन्य किसी व्यक्ति के हाथ से नींव में पांच पत्थर आप पूजन करके रखवा देवें, तो इस मुहूर्त को आप कर सकते हैं। इसके अलावा पंडित जन आपको दो तीन मुहूर्त और हैं, वे भी बताएंगे, लेकिन उन मुहूर्तों को आपको नहीं करना है। कौन कौन से? आठ मई, पंद्रह मई और अट्ठारह मई। ये तीन मुहूर्त श्रेष्ठ नहीं है क्योंकि यह कलश चक्र शुद्धि रहित हैं, सहित नहीं, रहित हैं। केवल चार मई का मुहूर्त ही कलश चक्र शुद्धि सहित है। तो आठ मई, पंद्रह मई और अट्ठारह मई के मुहूर्त श्रेष्ठ नहीं है। चाहे तो आप आठ मई का मुहूर्त भी जान सकते हैं, उस दिन शुक्रवार है, दोपहर बारह आठ से सवा बारह से एक का श्रेष्ठ मुहूर्त है उस दिन भी। पंद्रह मई के दिन भी सुबह छः से आठ बीस का मुहूर्त है। अट्ठारह मई सोमवार के दिन दोपहर सवा बारह से एक का मुहूर्त है, लेकिन तीनों ही मुहूर्त श्रेष्ठ नहीं है और चार मई 2020 का मुहूर्त सर्वश्रेष्ठ है। आठ मई के दिन मेष सिंह धनु राशि वालों के लिए श्रेष्ठ मुहूर्त नहीं है। पंद्रह मई के दिन कर्क वृश्चिक और मीन राशि वालों के लिए श्रेष्ठ मुहूर्त नहीं है और अट्ठारह मई के दिन भी मेष सिंह धनु राशि वालों के लिए श्रेष्ठ मुहूर्त नहीं है। तो ये जो तीन सेकंड कैटेगरी के मुहूर्त हैं, इसमें भी मैंने आपको बता दिया कि किन किन राशि वालों के लिए श्रेष्ठ मुहूर्त नहीं है। तो चार मई सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त है, चार मई 2020। इस दिन दो मुहूर्त हैं, छः बजकर चालीस मिनट से आठ बजकर तीस मिनट एक, दूसरा मुहूर्त बारह बजकर आठ मिनट से दोपहर एक बजे तक, ये दूसरा मुहूर्त है। तो चार मई ही सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त है 2020 मई के महीने में केवल चार मई ही श्रेष्ठ मुहूर्त है। इसे आप चाहें तो गृह आरंभ में ले सकते हैं। नया मकान बनाना चाहते हैं तो उसकी नींव इन दो समयों में पूजन करके रख सकते हैं। और यहाँ पर जो चित्र दिखाया कि वायु कोण से खुदाई प्रारंभ करनी है और ईशान कोण में आप चाहें, उत्तर और पूर्व के बीच वाले कोने में आप चाहें तो वहाँ पर आप नींव भराई शुरू कर सकते हैं। बहुत सी बार लोग नैऋत्य कोण में भी भराई करते हैं तो वहाँ से भी कर सकते हैं, लेकिन कलश जो गाड़ते हैं वह शुभ दिशा हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है, इसलिए ईशान कोण तो सर्वश्रेष्ठ है क्योंकि वहाँ शुद्ध कलश गाड़ेंगे, उसमें चांदी का सर्प, चांदी का कछुआ, पंचरत्न, गंगा जल आदि गाड़ेंगे तो ईशान कोण रहेगा तो सर्वश्रेष्ठ रहेगा। तो आठ मई, पंद्रह मई, अट्ठारह मई के मुहूर्त इतने अच्छे नहीं हैं। अगर आप चाहें तो चार मई के दिन गृह आरंभ कर सकते हैं, नींव का पूजन कर सकते हैं। आठ मई, पंद्रह मई, अठारह मई के दिन यदि कोई पुराना मकान है उसका वापस जीर्णोद्धार करना है तो कर सकते हैं, लेकिन नए मकान के लिए तो चार मई 2020 का मुहूर्त ही श्रेष्ठ रहेगा। अधिक जानकारी के लिए आप मैसेज करेंगे तब भी मैं आपको अवश्य बताऊंगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।